वेल्कम बेक टो मैं चैनल कमिटेट अचीवर्स गाइज आप लोग सब स्वस्त होंगे मस्त होंगे गाइज मैं आप लोग के लिए फिर से दा हिंदू वोकेब की एक सीरीज ले कर आई हूँ जो सारे के सारे वोकेब्स है वो बहुत इंपोर्टेंट है और हमारे डेली लाइ फर्स्ट वो नॉट हम बिसिकली यह एक एक यह प्रिंसीपल होता है जो बाइधिकल के स्टुडेंट्स होते हैं उनको चिखाया जाता है उनकी ट्रेनिंग की दोरान की आपको क्या करने किसी को हाम नहीं करने है वी मस्त नेवर फाउगेट प्रीमम नॉन नॉसरे तो हमें कभी नहीं भूलना चाहिए प्रीमम नॉन नॉसरे को आईए नेक्स्ट वर्ड दिखते हैं नेक्स्ट वर्ड हमारा Comorbidities, Comorbidities क्या उता है? Comorbidities साथ में, एक नावने जिसका मतलब है इसका मतलब है the fact that the people who have disease कि एक person है जिसको disease है और condition also have one or more than others disease कि कोई भी ऐसी condition जिसमें कोई भी ऐसी condition है, कोई भी ऐसी disease जो एक तो है उसके साथ other diseases भी है जो जैसे कि Comorbidities is the simultaneously co-existence of multiple disorder मतलब primary disorder तो है और साथ में other disorders भी है जैसे कि इसका example देख लेते हैं जैसे अस्तमा होता है तो अस्तमा में हमापस क्या क्या होता है अस्तमा होता है तो obesity भी होती है Metabolic syndrome भी होते है Diabetes भी होती है, Mental disease भी होती है Cardiovascular disease भी होती है मतलब एक disorder है Primary disorder क्या है? अस्तमा और जो multiple disorders है उसमें क्या क्या होती है Diabetes आ गई, Obesity आ गई, Metabolism syndrome हो गया Mental disease हो गई और Cardiovascular diseases हो गई तो मतलब एक disease तो है और other भी हो जाना Next है हमारा Paranoia Paranoia का एक नाउन है जिसका मतलब बहुता है Intense Fear, Suspicion और Usually Unfounded तो basically इसका मतलब बहुता है Fear, Paranoia का मतलब होता है Fear, ठीक है जैसे कि आपको image में दिख रहा है Next में चलते है, Next है हमारा Take on, Take on क्या है एक phrasal verb है जिसका मतलब होता है become very upset Especially needlessly, बिना बात का Upset होना किसी भी चीज को या फिर needlessly ठीक है, जैसे इसका To accept the task of handling A difficult person, कि एक किसी को Task दे दिया, कि उसको handle करना है A difficult person को, या एक difficult thing को लेना है ठीक है, तो अब इसमें example है I'll take it on If nobody else will do it तो अगर उसने बोला, एक person ने बोला कि अगर कोई और नहीं करेगा, तो मैं लोगा इसको तो इसमें वो भी दे रखके है आपको, Do not take on the problem of other कि दूसरों की problem को मतलो थर्ड वर्ड है मैरा, look upon Look upon में एक है, एक phrasal verb है, जिसका मतलब होता है To consider or think of someone कि कि किसी चीज़ को consider करना है किसी चीज़ के बार में सोच रहा Something is something Something is something, ठीक है इसका मतलब है, apparently the system was not favorable look, कि पहली नजर में तो system हमें favorable नहीं लगा Upon in more than Cosmopode area में Polyton areas के अंदर God look upon It all, कि God जो है, वो सब देख रहे है So that it was good ठीक है, और I have look upon the Mississippi Since I have been a child Next पर चलते है, next है हमारा 4 4 एक नाउन है, जिसका मतलब है An enemy or opponent, Barry Shatru He bring four men to their Knees, वो क्या करता है, जो भी अपने Anemies होते है, उसको उनको घुटनों पे लाग देता है So हम बूचते है, are you my four Or my friend, ठीक है Next है, plague, plague क्या होता है एक verb है, जिसका मतलब होता है कोई भी continue trouble, या distress, विपत्ती Infection disease, जो की Spread करती है quickly और मार देती है काफी सारे लोगों को Plague क्या मतलब होता है कोई भी continue trouble, distress, विपत्ती कोई भी ऐसा infectious disease जो spread होती है बहुत क्विकली और केल करती है Many people को There has been a plague of bank robbery in this area कि इस area में bank robbery एक plague है ठीक है, next पे चलते है मतलब पेस्टिलेंस पेस्टिलेंस का एक नावन है जिसका मतलब होता है Fatal epidemic disease यह भी एक epidemic disease होती है specially bubonic plague एक तरीके से plague की तरह ही है इसका मतलब भी कहा होता है एक fatal disease जो spread होती है बहुत क्विकली और मार देती है large number of people को The pestilence was fearfully severe तो जो pestilence है वो fearful है और severe है मतलब एक major है problem है Next है इसका देख लिएता है definition है pestilence pestilence क्या है नाउन है fatal epitachmic disease and evil influence और agent इसका synonym है contagious contagious का भी मतलब क्या होता है fanla sample इसका sentence है dragon cause great pestilence in many great Maldivian story जो Maldivian story थी उसमें dragon क्या थे great pestilence थे next है got it got it का मतलब क्या होता है verb है इसका भी मतलब इसका मतलब क्या थे to cause someone to do something by being annoying कि हम किसी को कोई परिशान कर रहे है लगातर परिशान कर रहे है ताकि हम उसको provoke कर सके कोई चीज करने के लिए ठीक है हम उसको क्या कर रहे है हमें उसको प्रेरित कर रहे है गुस्ता दुला रहे है प्रवोक होनी की जरूरत है got it like a auction auction की तरहे जैसे auction को लेट कपड़ा दिखा के उसको provoke किया जाता है जली कट्टू के जो भी वह होता है festival होता है तो वैसी next word है हमारा obfuscated obfuscated क्या एक verb है इसका मतलब उसका make obsecure unclear unintelligible ठीक है us first करना यह समझ से परे तो जैसे कि इसने क्या करना इसने कुछ commands लिखी जो कि nothing to see मतलब कुछ समझ नहीं आ रही हमें कुछ भी secure नहीं हो रहा obfuscate मतलब secure नहीं है क्योंग कोई चीज secure नहीं है तो हमें समझ ही नहीं है हम confused है उस चीज को लेगे कोई चीज clear नहीं है opaque है basically ठीक है नेक्स इसका इसका example देख लाथा she was criticized for using argument उसको criticize किया गया उसके argument की use की वज़े से क्योंकि उसके argument जो था ना वो कह था obfuscated था main issue से मतलब उसके argument main issue जो है opinion बना लिलना that is not based on reason कोई भी ऐसी opinion जो इसका कोई reason ही नहीं है या फिर कोई actual experience ही नहीं है मतलब पूर्वधारना पहले से ही हमने सोच लिया अव विश्वास ठीक है जैसे कि अब police do not want to prejudice an investigation police को नहीं करना चाहिए prejudice किसी भी investigation को लेके पहले ही opinion नहीं बना लिलना चाहिए कि हाँ वो ही culprit है next है हमारा xenophobia xenophobia क्या है xenophobia एक noun है जिसका मतलब होता है extreme dislike किसी चीज के पहली बात तो इसका root word है phobia तो phobia का मतलब होता है डर ठीक है तो आप हमने लगा दिए xenophobia ऐसे catastrophobia होता है या बहुत तरीकी के phobias होते है वो मैं आगे वाले lectures में cover करूंगी तो यह xenophobia क्या होता है basically dislike fear और किसे foreigner से उनके culture से उनके religious से विदेशी लोगों को ना पसंद करना जैसे कि the boy's xenophobia arose when he watch a black man kill his mother तो boy का xenophobia वो कब बढ़ा जब उसने देखा एक black man ने उसकी mother को kill कर दिया तो इसमें एक यह भी दे रखका है कि every life matter हर एक life matter करती है stop xenophobia ठीक है stranger से डर होते है xenophobia next पर चलते है next है मारा containment containment एक noun होने जिसका मतब होता है the action of keeping something harmful under control मतलब एक मकसद है किसका fireman का they try to control the forest fire वो क्या try करते हैं वो forest fire को रोकने का try करते हैं आईए फटाफट से सारे words की revision कर लेते हैं तो पहला हमारा word था premium non-nostery premium non-nostery का मतलब है first do not harm हमें हम निक करना चाहिए किसी को एक principle होता है जो की bioethics के students को बढ़ाए जाता है next पर चलते है next है हमारा comorbidities comorbidities का मतलब primate disorder तो ही ही और साथ में उसके साथ multiple disorder है मतलब एक बिमारी तो ही plus उसके साथ 36 बिमारी भी है फिर है paranoia paranoia क्या होता है fear एक suspicion मान सिक तराफ कह सकते हैं take on का मतलब होता है कि कोई भी चीज अपसेट कर देती है या फिर especially कोई भी चीज जो needless है मतलब अगर I will take it on if nobody else will do it मैं लूँगा इसको अगर कोई और नहीं लेगा मतलब कोई ऐसा task ले लेना जो handle करने में या फिर कोई ऐसा person जिसको handle करना बहुत मिश्किल हो या कोई भी ऐसी चीज जो handle करने में बहुत मिश्किल हो look upon look upon भी एक phrasal verb है इसका मतलब है किसी चीज को consider करना या think करना किसी के बारे में next step 4 4 का मतलब होता है एक नावन है जिसका मतलब होता है शत्रू नेक्स पर चलते है next है हमारा plague plague क्या होती है एक विमारी होती है जो की फैलती है बड़े scale पे और काफी ज़्यादा लोगों को मार देती है ठीक है फिर है हमारा pestilence pestilence भी plague की तरह ही है इसका मतलब भी होता है कोई भी epidemic disease जो की क्या करती हो plague की तरह है और spread करती है quickly और मार देती है कही सारे लोगों को next हमारा gaudit gaudit का मतलब है किसी person को provoke करना उसको annoying करना किसी काम कर कोई काम करवाने के लिए जैसे जली कट्टू में हम ox को क्या करते है provoke करते है कि उसको red कपर दिखा के उसको गुसा दुलाते है ताकि वो भाग सके next है हमारा obfuscated obfuscated मतलब कोई भी ऐसी जी जो first create कर रही है first मतलब confusion confusion create कर रही है clarity नहीं है इसको आप याथे सकते है FUS first confusion create कर रही है कोई भी चीज जो ए clear नहीं है unintelligible next पर चलते है next हमारा prejudice prejudice मतलब prejudice मतलब चाहे कुछ भी कहलो prejudice जो भी कह रहा है उसको नहीं मानना उसको prejudice कर देना है पहले से अपनी जो आपिनिन है उसको fix करना है पहले ही पूर्फ धार्णा बना लेनी कि हाँ ये बंदा ऐसा ये बंदा ऐसा है ठीक है पर चलते है next आमारा xenophobia phobia का मतलब होता है तर और xenophobia का मतलब होता है जो foreigner से डर होता है नेक्स पर चलते है नेक्स स graph अमारा containment containment का मतलब कोई ऐसी harmful चीज उसको हमने क्या करना है control करना है मतलब Containment का मतलब एक डबा है डबे के अंदर हमें उसको बंध कर देना है तो guys I hope आपको इस सारे वर्ट पसंद आयो समझे आए तो अगर आपको इस सारे वर्ट पसंद आए समझे आए तो प्लीज लाइक, share, subscribe and press the bell icon so that you can get the notification. Thank you guys